आज हम पूर्णांक की प्रश्नावली एक दशमलव एक के पार्ट टू के अंतर्गत प्रश्न छह और उसके बाद के प्रश्नों को हल करेंगे। पार्ट वन में हमने प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या पाँच तक हल किया था। तो आइए देखते हैं प्रश्न संख्या छह। निम्नलिखित संख्या रेखा पर पूर्णांकों के साथ कुछ बिंदु अंकित किए गए हैं। यह संख्या रेखा दी गई है। उपर्युक्त संख्या रेखा पर पूर्णांकों के अलावे कुछ बिंदुओं को अंकित किया गया है। प्रत्येक बिंदु के लिए उचित संख्या यानी पूर्णांक लिखिए। तो आइए हम देखते हैं इन बिंदुओं को। ये बिंदु पहला हमारे यहाँ पर है, तो किसके बीच है? माइनस चौदह और माइनस बारह के बीच है। तो ये बिंदु आ, क्या होगा? ये होगा, आ, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आ, फिर से, ये जो पहली बिंदु है ये हो जाएगी हमारी माइनस तेरह, चूँकि माइनस चौदह और माइनस बारह के बीच में है। पुनः ये माइनस बारह और माइनस दस के बीच में है, तो ये हो जाएगा माइनस ग्यारह और ये छह का ए है। अब यहाँ पर फिर हम देख रहे हैं तो ये माइनस आठ और ये माइनस चार, तो इसके बीच में ये वाली जो रेखा है तो ये होगी हमारी माइनस छह। तो ये माइनस आठ और माइनस छह के बीच में ये होगा माइनस सात, माइनस सात। ठीक इसी तरह से ये हो जाएगा माइनस पाँच और ये माइनस चार और शून्य के ठीक बीच में है, तो ये हो जाएगा माइनस दो। इसके बाद यहाँ देख रहे हैं शून्य और ये होगा दो, तो इनके बीच में है ये एक। इसके बाद ये चार, ये तो दिया ही हुआ है, ये चार, और इसके बाद छह और आठ के बीच में तो ये हो गया सात, और ये आठ और दस के बीच में नौ, और दस और बारह के बीच में ये हो गया ग्यारह।
तो ये हमें मिल गई कि ये बिंदु जो हमारी इस संख्या रेखा पर दी गई थी, ये कौन सी है। चलिए, अब बी नंबर। बी नंबर में है, अंकित बिंदुओं का पूर्णांक संख्याओं को आरोही क्रम में लिखिए। तो ये आ, संख्या हटा देते हैं। अंकित बिंदुओं का जो पूर्णांक है उसको आरोही क्रम में लिखिए। तो आइए इसे आरोही क्रम में सजाते हैं। तो ये तो यही है आरोही क्रम, ये तो आरोही क्रम में ही है। तो ये हो गया माइनस तेरह, माइनस ग्यारह, माइनस सात, माइनस पांच, माइनस दो, एक, चार, सात, नौ और ग्यारह। अब सी नंबर है, अंकित बिंदु का पूर्णांक संख्या लिखकर अवरोही क्रम में लिखिए। तो ये तो पहले से लिखी हुई है, इसे हमें अवरोही क्रम में सजा देना है। तो हम जानते हैं कि अवरोही क्रम का अर्थ होता है घटता हुआ क्रम, यानी बड़े से छोटे की ओर। तो आइए इसे अवरोही क्रम में लिखते हैं। अवरोही क्रम में हो जाएगा ग्यारह, नौ, सात, चार, एक, माइनस दो, माइनस पांच, माइनस सात, माइनस ग्यारह और माइनस तेरह। प्रश्न संख्या सात, पूर्णांकों आठ, माइनस पांच, तीन, शून्य, माइनस सात, माइनस चार को आरोही क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। अपने उत्तर की जांच करने के लिए इन्हें एक संख्या रेखा पर अंकित कीजिए। तो आइए इन्हें हम आरोही क्रम में क्रमबद्ध करते हैं। तो इसके लिए हमें जानना होगा कि सबसे छोटी कौन सी पूर्णांक है। तो यहां हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं सबसे छोटी है माइनस सात। तो ये हम आ, इसे लिखते हैं माइनस सात सबसे पहले, इससे बड़ी माइनस पांच। चूंकि आरोही क्रम में बढ़ अर्थात होता है बढ़ता हुआ क्रम, तो ये इसका क्रम बढ़ा रहे हैं, माइनस सात, फिर माइनस पांच, फिर इससे बड़ी संख्या हो जाएगी माइनस चार, और इससे बड़ी शून्य और तीन, और इसके बाद आठ। अब इन उत्तर इन उत्तर की जांच के लिए हमें इन्हें संख्या रेखा पर अंकित कीजिए। तो हमने एक संख्या रेखा बना लिया है। अब इस संख्या रेखा पर हम इन पूर्णांकों को अंकित करेंगे। तो सबसे पहले माइनस सात, तो यहां पर हम माइनस सात अंकित कर रहे हैं, माइनस सात, माइनस पांच, माइनस चार, शून्य, तीन, आठ। तो स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि ये संख्याएँ आरोही क्रम में हैं। अब प्रश्न संख्या आठ, किसी प्रश्नोत्तरी में सही उत्तर के लिए धनात्मक अंक दिए जाते हैं और गलत उत्तर के लिए ऋणात्मक अंक दिए जाते हैं। यदि जांच उत्तरोत्तर चक्रों में जैकी द्वारा प्राप्त किए गए अंक क्रमशः पंद्रह, माइनस पांच, माइनस दस, पच्चीस और बीस थे, तो बताइए अंत में उसके अंकों का योग कितना था। तो हमें यहां क्या करना है, इन अंकों को जोड़ना है। तो आइए जोड़ते हैं। पंद्रह जोड़ माइनस पांच जोड़ माइनस दस जोड़ पच्चीस जोड़ बीस, अर्थात पंद्रह घटाओ पांच घटाओ दस जोड़ पच्चीस जोड़ बीस। ये प्लस और माइनस यहां माइनस हो गया, यहां भी प्लस और माइनस माइनस। सुविधा के लिए हम क्या करेंगे कि धनात्मक संख्याओं को एक जगह और ऋणात्मक को एक जगह लिखते हैं। तो धनात्मक संख्या है पंद्रह जोड़ पच्चीस जोड़ बीस और ऋणात्मक है माइनस पांच माइनस दस। तो पहले धनात्मक संख्याओं को जोड़ते हैं तो ये हो जा रही है साठ। देखिए पंद्रह जोड़ पच्चीस चालीस और बीस साठ। अब ऋणात्मक संख्याओं को जोड़ते हैं तो ये माइनस पंद्रह। अब साठ से पंद्रह हम घटाते हैं तो ये हमारा आ जा रहा है पैंतालीस, अर्थात जैकी को कुल अंक मिले थे पैंतालीस। प्रश्न संख्या नौ, रविवार को श्रीनगर का तापमान माइनस पांच डिग्री सेल्सियस था। सोमवार को तापमान कम तीन डिग्री सेल्सियस कम हो गया। सोमवार को श्रीनगर का तापमान कितना था? मंगलवार को तापमान दो डिग्री सेल्सियस बढ़ गया। मंगलवार का श्रीनगर का तापमान कितना था? आइए इसे हल करते हैं। रविवार का तापमान, रविवार का तापमान ये हमें दिया हुआ है माइनस पांच डिग्री सेल्सियस। तो सोमवार का तापमान, ये क्या कह रहा है कि तीन डिग्री सेल्सियस कम हो जाता है। तो रविवार को माइनस पांच डिग्री सेल्सियस था, तो तीन डिग्री कम हो जा रहा है, तीन डिग्री हम इसमें से घटा दे रहे हैं, तो ये हमारा हो जा रहा है माइनस आठ डिग्री सेल्सियस। अब है मंगलवार। मंगलवार का तापमान ये सोमवार के तापमान से दो डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है। तो सोमवार का तापमान हमारा माइनस आठ डिग्री सेल्सियस है, इसमें दो डिग्री बढ़ जाता है, यानी दो डिग्री हम जोड़ देते हैं, दो डिग्री सेल्सियस। तो हम देख रहे हैं माइनस आठ और प्लस दो, ये हो जाएगा हमारा माइनस छह डिग्री सेल्सियस। तो ये हमारा सोमवार का तापमान और मंगलवार का तापमान आ गया। अब प्रश्न संख्या दस, मनोज अपने बैंक खाते में पांच हजार रुपये जमा करता है और अगले दिन इसमें से दो हजार छह सौ चौहत्तर रुपये निकाल लेता है। यदि खाते में से निकाली गई राशि को ऋणात्मक संख्या से निरूपित किया जाता है तो खाते में जमा की गई राशि को आप कैसे निरूपित करेंगे? उसके बाद है निकासी के बाद मनोज के खाते की शेष राशि ज्ञात कीजिए। तो इस प्रश्न में दो प्रश्न आ रहे हैं। पहला है, यदि खाते में से निकाली गई राशि को ऋणात्मक संख्या से निरूपित कर किया जाता है तो खाते में जमा की गई राशि को आप कैसे निरूपित करेंगे? यह पहला प्रश्न है। तो जमा की गई राशि का निरूपण ये कैसे होगा? धनात्मक। चूंकि निकालने को ऋणात्मक करते हैं तो जमा करने को धनात्मक, ये धनात्मक। अब इसी प्रश्न में दूसरा प्रश्न है, निकासी के बाद मनोज के खाते की शेष राशि ज्ञात कीजिए। तो शेष राशि बराबर, पहले कितने थे उसमें? पांच हजार, और उसमें से निकासी कितना हो गया? दो हजार छह सौ चौहत्तर। आइए इसे घटाते हैं, इधर से एक हासिल लेंगे, दस, दस से चार हो गया छह, ये नौ से सात दो, फिर नौ से छह तीन, और यहां से एक हासिल लिया था तो ये बच गया चार, चार से दो दो, आ, ये हो गए दो हजार तीन सौ छब्बीस रुपये।
प्रश्न संख्या 11, सीमा बिंदु ए से पूर्व की ओर बिंदु बी तक 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। उसी सड़क के अनुदिश बिंदु बी से वह 35 किलोमीटर की दूरी पश्चिम की ओर तय करती है। यदि पूर्व की ओर तय की गई दूरी को धनात्मक पूर्णांक से निरूपित किया जाता है तो पश्चिम की ओर तय की गई दूरी को आप कैसे निरूपित करेंगे? तो यहां हम देख रहे हैं कि पूर्व, यहां पूर्व है और यहां पश्चिम है, तो ये दोनों दिशा ठीक उल्टी दिशा है। अगर पूर्व धनात्मक से निरूपित करेंगे तो पश्चिम को हम ऋणात्मक से। तो यहां पर ये पहला जो इसका पार्ट है इसका उत्तर आ जाएगा ऋणात्मक। अब है बिंदु ए से उसकी अंतिम स्थिति को किस पूर्णांक से निरूपित करेंगे? तो आइए हम रेखा खींचकर देखते हैं। मान लीजिए ये हमारा बिंदु ए है, तो यहां से पूरब की ओर वो जा रही है 20 किलोमीटर, तो ये हमने मान लिया हो गया 20 किलोमीटर, ठीक है। ये हो गया बिंदु ए और ये बिंदु बी, और ये दूरी है 20 किलोमीटर। तो ये आ, हम देख रहे हैं यहां कहा गया है कि पूरब की ओर धनात्मक पूर्णांक से निरूपित करेंगे, तो इसे हम धनात्मक से करेंगे, ठीक है। अब है बिंदु बी के अनुदिश ही वो पश्चिम की ओर जाती है 35 किलोमीटर, तो यहां से बिंदु बी से इसी अनुदिश वो 35 किलोमीटर जाएगी। ये 20 हो गया और 15 हम कर देते हैं, ये 35, ठीक है। तो ये तो बी ही है और इसे हम मान लेते हैं सी, और ये किलोमीटर कितना है, 35 किलोमीटर। आ, ये इस दिशा में है, ये ऐसे है और ये ऐसे, ठीक है। तो अब यहां कहता है कि पूरब की ओर तो धनात्मक है और ये ऋणात्मक, तो दोनों को हम जोड़ देते हैं। कहा जा रहा है कि अंतिम स्थिति, अंतिम स्थिति यानी सी की स्थिति, तो अंतिम स्थिति, आ, लेकिन ए से है ना, ए से फिर से लिखते हैं, ए से सीमा की अंतिम स्थिति ये बराबर हो जाएगा, ये तो धनात्मक है पूरब की ओर 20 और ये पश्चिम की ओर ऋणात्मक हो जाएगा, यानी जोड़ माइनस पैंतीस। तो ये हो गया 20 और प्लस माइनस माइनस पैंतीस, तो ये हमारा हो जाएगा माइनस पंद्रह।